Hello everybody, welcome to my channel it's English time. So आज का जो हमारा टॉपिक है वो है creative ways to improve your English. आप अपनी english को किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हो इन क्रिएटिव वेज। तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी है, तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है मेरे चैनल को, प्लीज़ वीडियो को देखिए और सब्सक्राइब कीजिए और लाइक वाला जो बटन है उसको प्लीज़ ब्लू कलर में चेंज कर दीजिए। सो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट और देखते हैं कि हम अपनी english को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। सो, सबसे पहला टिप नंबर वन तो ये है कि चेंज योर फ़ोन और tablet to your target language. Means जिस लैंग्वेज में आप इम्प्रूव करना चाहते हो, फॉर एग्जांपल आप english में इम्प्रूव करना चाहते हो अपने आप को, तो अपने फ़ोन या टैबलेट जो भी आप गैजेट यूज़ कर रहे हो उसका जो आपका लैंग्वेज है, अगर आपने हिंदी में रखा हुआ है तो सबसे पहले तो उसको english में चेंज कीजिए, because this guarantees you will be expose to English every single day. क्योंकि इससे क्या होगा कि आपका कॉन्टीन्यूसली आपका जो फ़ोन या जो भी गैजेट आप यूज़ करते हो वो english लैंग्वेज में रहेगा, तो उससे आपको प्लस पॉइंट ये मिलेगा कि आपको कॉन्टीन्यूसली आप डेली english में ही उसको यूज़ करोगे। अगर कोई चीज़ है जो समझ में नहीं आएगी तो आप उसको गूगल करके या कहीं से भी चेक करके या कहीं से भी पूछ के पता करके आप उसको ठीक करके यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप जैसे english सीखना चाहते हो और आप ऑलरेडी हिंदी में ही उसको रखा हुआ है तो क्या होगा, हम लोग आलस कर जाते हैं कि चल ठीक है बाद में देख लेंगे, अभी नहीं देखते हैं, बाद में देखी जाएगी। तो उससे क्या होता है, हम लोग आलस कर जाते हैं और वो चीज़ वहीं रह जाती है। सो इट्स बेटर कि सबसे पहले चीज़ तो आप ये कीजिए कि अपने फ़ोन का जो लैंग्वेज है उसको अपने टारगेट लैंग्वेज पे कीजिए। जैसे कि english है तो आपको english में उसको अपना कीप वर्ड को जो है, जो आपका की पैड है उसको सेट कीजिए english लैंग्वेज पे। उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी, आप डेली सारा टाइम आप उसको english में ही यूज़ कर पाएंगे। अब आते हैं टिप नंबर टू पे। उसमें तो सबसे पहले तो ये है कि हम आधा साल तो ऑलरेडी हमारा ख़त्म हो चुका। सो, अब क्या करना है आपको, take a few minutes and write down your goals for the second half of the year in English. अब जो आधा साल निकल गया है वो तो चला गया, लेकिन बचा हुआ आधा तो है ना, तो उसमें हम ये कर सकते हैं, सबसे पहले तो कुछ मिनट्स अपने लिए निकालिए, एक कॉपी पेंसिल लीजिए और उसमें लिखिए कि आप अपने सेकेंड हाफ में क्या आपके गोल्स हैं, आप क्या-क्या चीज़ें करना चाहते हो। सपोज़ आप कोई लैंग्वेज सीखना चाहते हो, कोई नई चीज़ पढ़ना चाहते हो, कोई नई डिग्री करना चाहते हो, या कोई भी ऐसा काम है, या कहीं भी घूमने जाना चाहते हो, आपके जो भी गोल्स हैं आप उनको लिखिए कि आप अपने अब सेकेंड हाफ जो ईयर आने वाला है, मीन्स अब जुलाई से जो स्टार्ट हो रहा है, उसमें आप क्या-क्या चीज़ें करोगे। लेकिन उसको english में लिखना है, हिंदी में नहीं लिखना। english देखिए, सिंपल सी चीज़ मैं एक बताती हूँ, आप english अगर सीखना चाहते हो या कोई भी लैंग्वेज आप सीखना चाहते हो तो उसमें बोलने की प्रैक्टिस कीजिए, पढ़ने की प्रैक्टिस कीजिए। ये मत सोचिए कि लोग क्या बोलेंगे या मैं गलत लिख दूँ तो क्या हो जाएगा। गलत होगा तो होगा, ठीक है, उसको ठीक कर लीजिए, आपको आपकी गलतियाँ तो एटलीस्ट पता चल जाएंगी ना। तो कभी भी गलत बोलने या लिखने से हमें शर्माना नहीं चाहिए, जैसा भी आता है लिखो, उससे पता चलेगा कि आपकी मिस्टेक्स क्या हैं और नेक्स्ट टाइम उनको ठीक कर लीजिए।
Then ask your teacher or language partner to correct you. फिर जो चीज़ें आपने, जो पॉइंट्स अपने लिखे हैं, जो गोल्स आपने लिखे हैं, अपने किसी पार्टनर को या अपनी टीचर को दिखाइए और उनसे पूछ लीजिए कि यहाँ पे कोई मिस्टेक्स तो नहीं है। अब थर्ड टिप क्या है, उसमें क्या करना है? सबसे पहले तो ऐसा कोई इंसान ढूंढिए जिसे आप interview के शॉर्ट क्वेश्चन जो हैं उनसे कॉन्वर्सेशन कर सकते हैं। अगर तो आपके कोई टीचर है तो आप उनसे कह सकते हैं कि मेरे साथ एक शॉर्ट कॉन्वर्सेशन कीजिए या शॉर्ट interview क्वेश्चंस कीजिए, जिससे आपको पता चले कि आपका लेवल कितना है और कितना आपको और ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत है। Actor, musician, athlete, chef, you name it, find it someone who you are interested in. या आप ये भी कर सकते हैं कि ऑन गूगल या यूट्यूब पे ऐसे कोई इंसान को ढूंढ सकते हैं जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद है या जिनका बोलने का तरीका आप एडॉप्ट करना चाहते हैं। क्योंकि कई बार क्या होता है, हम किसी पर्सन से इन्फ्लुएंस हो जाते हैं कि हाँ यार ये तो बहुत अच्छी तरह बोल रहा है, मुझे भी इसकी तरह बोलना है। तो आप उनकी वीडियोस को देखिए, उनको गौर से देखिए वो किस तरीके से बोलते हैं, किस वर्ड को किस तरह से प्रोनाउंस करते हैं, किस तरह से उनके बोलने का तरीका है, उसको ध्यान से देखिए, उसको अडॉप्ट करने की कोशिश कीजिए, बार बार उसी से प्रैक्टिस कीजिए और किसी से कहिए कि आप जो बोल रहे हो उसको ध्यान से सुने और बताएँ आपको कि आपकी मिस्टेक्स क्या हैं। तो now comes the tip number four. अब आपको क्या करना है, अब ये चीज़ें आपने करी, आपको आपका लेवल पता चल जाएगा, आपको आपकी मिस्टेक्स पता चल जाएंगी, तो उन्हें आप ठीक कर सकते हो। अब यहाँ तक क्या है, आप मिडल लेवल तक आ चुके हैं। अब आते हैं उससे थोड़े ऊपर हायर लेवल पे। उसमें आपको क्या करना है, select a song that you already love in English, look up for the lyrics. सबसे पहले तो आप ऐसा english सॉन्ग ढूंढिए जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद है। ध्यान रखिए वो english में ही होना चाहिए। फिर उसके लिरिक्स पे ध्यान दीजिए कि उसके वर्डिंग्स क्या हैं। कई बार क्या होता है, english म्यूज़िक जो होता है वो बहुत ज़्यादा फास्ट भी होता है, तो हमें सुनने में वो समझ में नहीं आ पाता कि वो क्या कह रहे हैं। तो उसको सुनिए और साथ साथ उसके लिरिक्स पे ध्यान दीजिए। You already know the majority of the words. अब आपका फेवरेट सॉन्ग अगर english में है तो आपको मेजॉरिटी ऑफ वर्ड्स उसमें पता होंगे। Make a goal of learning hundred percent of the words in the song. अब क्या है कि सपोज़ हमें कोई X Y Z English song है जो हमें बहुत पसंद है, उसके आपको हाफ वर्ड्स आते हैं, सपोज़ ट्वेंटी या थर्टी परसेंट आपको उसके वर्ड्स पता हैं, बाकी के वर्ड्स तो नहीं पता आपको, तो उनको ध्यान से सुनिए, उसके लिरिक्स पे ध्यान दीजिए। उससे क्या होगा, आपको जो गाने, गाने के सारे हंड्रेड परसेंट वर्ड्स आपको पता चल जाएंगे कि वो क्या हैं, तो उनको बार बार रिपीट कर सकते हैं। उससे क्या होगा, आपकी english बोलने की जो प्रैक्टिस है वो और ज़्यादा अच्छी होगी। So now comes the fifth tip and that is the very important tip. इसमें आपको ये करना है, spend a few minutes learning a tongue twister in your target language. आपकी जो टारगेट लैंग्वेज है, जो लैंग्वेज आप सीखना चाहते हैं, सपोज हम यहाँ एग्जांपल ही ले रहे हैं कि हम english सीखना चाहते हैं, तो english में आप कुछ ऐसे टंग ट्विस्टर्स की प्रैक्टिस कीजिए उससे क्या होगा, आप फास्ट भी बोलोगे english में और आपकी फ्लुएंसी भी होगी। अब टंग ट्विस्टर्स क्या होते हैं कि जो सेम सेम वर्ड्स आते हैं ना बोलने में, जैसे चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांदनी चौक में चांदनी रात में चांदनी के चम्मच से चटनी चटाई, तो ये तो है हिंदी में। तो ऐसे ही english के भी टंग ट्विस्टर्स होते हैं, इन्हें हम टंग ट्विस्टर्स कहते हैं। तो ऐसे english के भी टंग ट्विस्टर्स होते हैं जो english में यूज़ किए जाते हैं, तो आप उनको सुनिए, उनको बोलने की प्रैक्टिस कीजिए। उससे क्या होगा, आपकी फ्लुएंसी भी अच्छी होगी और आप अच्छी तरह बोल भी पाओगे। So now comes the tip number six, that is the last tip. Consider finding a language partner who speaks English in a and is learning your native language. It's a win-win scenario. ऐसा कोई इंसान ढूंढो जो आपके साथ english में बात कर सके, आपकी लैंग्वेज में जो आपसे बात कर सके। उससे क्या होगा, आपको एक कॉन्वर्सेशन पार्टनर मिल जाएगा, उससे आपको और ज़्यादा अच्छा होगा english में बात करने में, क्योंकि हम खुद से जितना बात कर पाएंगे वो सिर्फ वो है जो हम जानते हैं। किसी दूसरे से जब हम इसी चीज़ से रिलेटेड बात करेंगे, सपोज़ हम किसी से कॉन्वर्सेशन कर रहे हैं english में ही, तो उससे क्या होगा, आपको न्यू वर्ड्स भी मिलेंगे और आपको और ज़्यादा सेंटेंसेस मिलेंगे बोलने के लिए और ज़्यादा english में बात करने के लिए आपको मिलेगा। तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाएगा उस केस में। तो इसीलिए कोशिश कीजिए कि आपके पास कोई ऐसा पर्सन हो जिससे आप english में बात कर सको। देखो, झिझकना मत, कोई भी मिस्टेक्स होंगी वो आपके लिए अच्छा है, आपको उसमें मिस्टेक्स पता चलेंगी तो आप नेक्स्ट टाइम उसको ठीक कर सकते हो। सो ये हैं कुछ tips आपके english को इम्प्रूव करने के लिए और ज़्यादा क्रिएटिव बनाने के लिए। तो प्लीज़ इसको ट्राई कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। अगर फिर भी आपको कुछ प्रॉब्लम होती है या मुझसे कोई हेल्प चाहिए तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में नीचे बता सकते हैं। मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए।